akanksha dubey को दुनिया छोड़े हुए करीब एक महीने से ज्यादा हो चुका है, लेकिन अभी तक आकांक्षा दुबे के साथ न्याय नहीं हुआ है। अब तो सोशल मीडिया पर भी आकांक्षा दुबे मौत मामले की चर्चा धीरे धीरे कम होने लगी है और आकांक्षा दुबे की मां अपनी बेटी के न्याय के लिए कभी सारनाथ थाने में जाकर भीख मांगती हैं तो कभी माननीय न्यायालय के सामने, लेकिन अभी भी आकांक्षा दुबे को न्याय नहीं मिल पाया है और ऐसे में पिछले लंबे समय से आकांक्षा दुबे मौत मामले से जुड़ी कोई भी जानकारी सामने नहीं आई है। मामला धीरे धीरे शांत पड़ रहा था, लेकिन आकांक्षा दुबे मौत मामले के आरोपी समर सिंह से जुड़ा एक नया खुलासा हुआ है। दरअसल आकांक्षा दुबे मौत मामले से जुड़ा एक नया अपडेट सामने आया है और ये अपडेट आकांक्षा दुबे मौत मामले के मुख्य आरोपी भोजपुरी गायक अभिनेता या यूं कह ले कि आकांक्षा दुबे के सो कॉल्ड बॉयफ्रेंड उनके दोस्त समर सिंह को लेकर है और वो क्या है ये हम आपको आगे के वीडियो में बताएंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम है डॉली पांडे, मेरे साथ है कैमरामैन विशाल और आप देख रहे हैं Jhamajham Bhojpuri. भोजपुरी फिल्म अभिनेत्री आकांक्षा दुबे प्रकरण से जुड़ी एक नई जानकारी सोशल मीडिया पर आ रही है कि वाराणसी जिला जेल में बंद भोजपुरी गायक समर सिंह की जमानत अर्जी पर शनिवार को अदालत में एक सुनवाई होने वाली है। आपको बता दें कि बुधवार को जिला और सत्र न्यायाधीश की अदालत द्वारा यह आदेश दिया गया है और बताया जा रहा है कि अब इस मौत मामले की अगली सुनवाई आने वाले शनिवार को होगी। दरअसल भदोही की रहने वाली भोजपुरी फिल्म अभिनेत्री आकांक्षा दुबे बीते 26 मार्च को वाराणसी जनपद के सारनाथ में स्थित एक होटल में कमरे में संदिग्ध हाल में मृत पाई गई थी। इस मामले में आकांक्षा दुबे की मां मधु दुबे द्वारा भोजपुरी गायक समर सिंह और संजय सिंह के खिलाफ आरोप लगाया गया था और सारनाथ थाने में जाकर मुकदमा दर्ज कराया गया था। मुकदमा दर्ज करने के बाद से ही यूपी पुलिस समर सिंह और संजय सिंह की तलाश करने लगी थी। उसके बाद 6 अप्रैल की रात में गाजियाबाद स्थित एक सोसाइटी में भोजपुरी सिंगर समर सिंह को गिरफ्तार किया गया था। गिरफ्तार करने के बाद पुलिस समर सिंह को बनारस लाई थी। बनारस न्यायालय में पेश करने के बाद 8 अप्रैल को भोजपुरी गायक समर सिंह को जेल में डाल दिया गया था। उसी के बाद से समर सिंह अभी वाराणसी की जिला जेल में बंद है। इतना ही नहीं, आपको बताते चले कि बीते 26 अप्रैल को समर सिंह की ओर से अदालत में जमानत के लिए प्रार्थना पत्र दिया गया था और समर सिंह द्वारा जमानत के लिए दिए गए प्रार्थना पत्र पर सुनवाई के दौरान जिला और सत्र न्यायाधीश की अदालत द्वारा यह आदेश दिया गया कि समर सिंह की जमानत अर्जी पर 6 मई को, आने वाले 6 मई यानी शनिवार को अदालत में सुनवाई की जाएगी। इसके अलावा आपको बता दें कि इस पूरे मामले के मास्टरमाइंड कहे जाने वाले और समर सिंह के दोस्त या यूं कह ले कि समर सिंह के मुंह बोले भाई, जो समर सिंह का ऑफिशियल काम देखते थे, उनको वाराणसी के रिंग रोड फेज पर एक सिंहपुर गांव के समीप से वाराणसी जिले के सारनाथ थाने की पुलिस ने 12 अप्रैल को समर सिंह के करीबी संजय सिंह को भी गिरफ्तार कर ली थी। संजय सिंह भी अभी वाराणसी की जिला जेल में बंद है। और आपको ये भी बता दें कि समर सिंह को लगातार निर्दोष साबित करने के लिए समर सिंह के वकील आशीष सिंह अपना अथक प्रयास कर रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि जल्द से जल्द समर सिंह छूट जाएं। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो समर सिंह अब जेल में काफी परेशान हैं। आकांक्षा दुबे को आत्महत्या के लिए उकसाने के आरोपी समर सिंह ने कोर्ट में अपनी जमानत के लिए दूसरी बार याचिका दाखिल किया है। माननीय न्यायालय ने समर सिंह की याचिका स्वीकार करते हुए सुनवाई के लिए आने वाली 6 मई की तारीख दी है। हालांकि सोशल मीडिया पर ऐसी चर्चा हो रही है कि समर सिंह को जमानत नहीं मिलेगी। इसकी उम्मीद बहुत कम है कि समर सिंह जेल से छूट पाएंगे।
इस पूरे मामले को लेकर आकांक्षा दुबे की मां मधु दुबे के वकील शशांक शेखर त्रिपाठी का भी बड़ा बयान सामने आया है और मधु दुबे के वकील शशांक शेखर त्रिपाठी ने बताया है कि समर सिंह की जमानत याचिका का कोर्ट में पूरी तरीके से विरोध किया जाएगा, जिसमें वो अपनी जमानत के लिए कोर्ट में याचिका दायर किए हैं। इन सब की तैयारी उन, उन लोगों ने भी कर ली है और मधु दुबे के वकील ने कहा कि हमने सबूत तैयार कर लिया है जो भी हम 6 मई को प्रस्तुत करने वाले हैं। इससे पहले भी मधु दुबे ने कोर्ट में दो प्रार्थना पत्र दिए थे। इसमें से एक में आकांक्षा की मां मधु दुबे ने कोर्ट में गुहार लगाई थी कि आकांक्षा दुबे की आत्महत्या से जुड़े सभी सबूत, जिसमें होटल का सीसीटीवी फुटेज भी शामिल है, उन सबको अपनी निगरानी में रखा जाए और उसकी जांच कराई जाए, क्योंकि आकांक्षा दुबे की मां मधु दुबे को सारनाथ थाने की जांच पर बिल्कुल भरोसा नहीं रह गया है। इसके अलावा मधु दुबे का लिखित बयान भी दर्ज किया गया है। याचिका में मधु दुबे ने आरोप लगाया था कि उनकी हत्या की तहरीर को आत्महत्या में बदल दिया गया है। उन्होंने कहा कि पुलिस कमिश्नर ने जारी हुए प्रेस नोट में भी बिना बिसरा रिपोर्ट आए मौत को आत्महत्या बता दिया। पुलिस कमिश्नर को भी कोर्ट में तलब करने की मांग। बाकी भोजपुरी अभिनेत्री आकांक्षा दुबे की मौत का कारण दोनों आरोपियों की गिरफ्तारी के बावजूद अभी तक पहेली बना हुआ है, क्योंकि मौत के दिन होटल से लेकर बार तक का जो भी वीडियो सामने आया है उसमें कुछ और दिख रहा है और अपनी मौत के कुछ घंटे पहले की इन तमाम वीडियो में आकांक्षा पूरी तरह से नॉर्मल और खुश नजर आ रही हैं। इसके कुछ देर बाद सुसाइड से पहले वो इंस्टाग्राम पर लाइव भी आती हैं, जिसमें वो फूट फूट कर रोती नजर आई, लेकिन मौत की वजह अभी तक स्पष्ट नहीं हो पा रहा है। अब ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि आकांक्षा दुबे किस दबाव में थी, उन्होंने आत्महत्या क्यों किया, आकांक्षा दुबे ऐसा कदम क्यों उठाई। बाकी 6 मई को समर सिंह की कोर्ट में अगली सुनवाई है। देखना यह होगा कि समर सिंह द्वारा जो याचिका दायर किया गया है उस पर कोर्ट क्या कुछ फैसला लेता है। फिलहाल इस वीडियो को यहीं पर समाप्त करते हैं और मिलते हैं इसी किसी नए वीडियो के साथ। तब तक मुझे इजाजत दीजिए, धन्यवाद।